नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel smart study 101 पर और मैं हूं दिव्या वर्मा। दोस्तों, आज की क्लास में हिन्दी साहित्य के फर्स्ट पेपर को हम डिस्कस करने जा रहे हैं और ये क्वेश्चन पेपर Lucknow University से संबंधित है। तो जो भी विद्यार्थी Lucknow University से बीए कर रहे हैं, आप सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। यहाँ पर आपको बताया जाएगा कि आपका जो क्वेश्चन पेपर है उसका क्या पैटर्न रहता है, कितने प्रश्न पूछे जाते हैं और कितने आपको हल करने रहते हैं। तो सारी चीज़ें आपको डिटेल में समझाई जाएगी। और जैसा कि आप जानते हैं, फिफ्थ सेमेस्टर में आपके हिंदी के तीन पेपर होंगे, जिनमें से फर्स्ट और सेकंड पेपर कंपलसरी रहेगा सभी विद्यार्थियों के लिए, और जो आपका थर्ड पेपर है उसमें जो सब्जेक्ट आपने लिया होगा उसी का होगा। ठीक है, तो चलिए फिर समझते हैं इसे। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, BA 5th Semester और 2023 का ये पेपर है, यानी पिछले साल का। और जो आपका फर्स्ट पेपर है उसका टाइटल है हिंदी अद्यतन हिंदी काव्य फर्स्ट। ठीक है, तो ये आपके फर्स्ट पेपर का टाइटल है। अब यहाँ पर देखिए, जो पेपर की टाइमिंग है वो तीन घंटे की है और ये आपका क्वेश्चन पेपर पचहत्तर अंकों का है। ये जो नोट दिया हुआ है ये एग्ज़ाम टाइम ध्यान से पढ़िएगा कि यहाँ पर क्या चीज़ लिखी हुई है। किन्हीं पांच प्रश्नों के उत्तर दीजिए, सभी प्रश्नों के अंक समान हैं। तो आपके क्वेश्चन पेपर में कुल दस प्रश्न हैं, जिनमें से आपको पांच प्रश्नों के उत्तर देने हैं। और वो पांच प्रश्न कौन से रहेंगे, तो जो प्रश्न आपको बहुत अच्छे तरीके से आता है उसी का आंसर आपको देना है। तो पहला प्रश्न है यहाँ पर, निम्नलिखित पद्यांश की संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए। यहाँ पर जो पंक्तियाँ दी हुई हैं इनकी आपको संदर्भ सहित व्याख्या करनी है। और अगला प्रश्न है यहाँ पर सेकंड नंबर, निम्नलिखित पद्यांश की ससंदर्भ व्याख्या कीजिए, यानी संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए। तो ये सब व्याख्या वाले प्रश्न हैं। अगला प्रश्न है, ये भी व्याख्या वाला है, संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए। और जो नेक्स्ट है ये भी व्याख्या वाला है। तो जो भी व्याख्याएं यहाँ पर पूछी गई हैं ये व्याख्याएं आप अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि ये रिपीट भी हो सकती हैं। और फिर यहाँ पर कुछ लॉन्ग क्वेश्चन हैं, जैसे कि पहला प्रश्न है, अज्ञेय के काव्य में प्रयोगवादी प्रवृत्तियों का विवेचन कीजिए। और ये प्रश्न मैंने अभी आपको कल सॉल्व भी कराया है। आपको बताया गया था कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और ज़्यादातर पूछा भी जाता है। तो अगर इसका आप आंसर देखना चाहते हैं तो चैनल पर जाइएगा, वहाँ पर आपको ये वीडियो मिल जाएगी। अगला प्रश्न है, नागार्जुन के काव्य में चित्रित व्यंग्य पर प्रकाश डालिए। नेक्स्ट है, शमशेरबहादुर सिंह के काव्य शिल्प की विवेचना कीजिए।
अगला प्रश्न है, मुक्तिबोध भयावहता और संघर्षों के कवि हैं, सोदाहरण विश्लेषित कीजिए। नेक्स्ट है, समकालीन कविता में प्रमुख प्रवृत्तियों पर प्रकाश डालिए। प्रवृत्तियों का मतलब होता है विशेषताएं, तो ध्यान रखिएगा चाहे प्रवृत्तियां पूछे या विशेषताएं पूछे, एक ही बात है। अगला प्रश्न है, वह दंतुरित मुस्कान, ये कविता है, तो कविता के काव्य सौंदर्य पर प्रकाश डालिए। तो ये आपके दस प्रश्न थे और इनमें से आपको कुल पाँच प्रश्नों के उत्तर देने हैं। जो प्रश्न आपको बहुत अच्छे तरीके से आता है उसी का आंसर आपको देना है। तो जो भी प्रश्न यहाँ पर दिए हुए हैं इन सभी को आप अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि जो प्रश्न पिछली बार पूछे जा चुके हैं वो फिर से रिपीट हो सकते हैं, ऐसे चांस रहते हैं। ठीक है, तो आप सभी प्रश्नों को अच्छे से तैयार करिएगा और आपके प्रश्न उत्तर भी करवाए जा रहे हैं। कल आपको पाँच नंबर प्रश्न हल करवाया गया था और आगे भी इस तरीके की क्लासेस आती रहेंगी। बाकी ये आपका फर्स्ट पेपर था, सेकंड पेपर की वीडियो वो भी चैनल पर उपलब्ध है, आप जाकर देख सकते हैं। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो जाकर कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। और आज के लिए बस यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद साथियों, जय हिंद।